घूसखोरी में फंसे इतालवी हेलीकॉप्टर पर आज प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने पहली बार बयान दिया। पीएम ने कहा है कि वो इस मामले पर संसद में बहस करने को तैयार हैं और सीबीआई जांच में सब कुछ साफ हो जाएगा। यानी सरकार ने सीबीआई पर आंख मूंद कर भरोसा दिखाया है। लेकिन सवाल ये है कि क्या सीबीआई हेलीकॉप्टर घोटाले का सच सबके सामने ला पाएगी और क्या दोषियों को सीबीआई सजा दिला पाएगी? अब अगर सीबीआई के पिछले ट्रैक रिकॉर्ड को खंगाला जाए तो ऐसा लगता तो नहीं है।
360 करोड़ के हेलीकॉप्टर घोटाले में मोटा माल खाया मनमोहन के बाबुओं ने। छह दिन से दिल्ली से लेकर मिलान तक हाई तौबा मची हुई है और आज जाकर मनमोहन सिंह को फुर्सत मिली इस मामले में अपना चिर परिचित मौन तोड़ने की। और प्रधानमंत्री ने कहा भी तो क्या, इस मामले में सरकार संसद में बहस के लिए तैयार है, हमारे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है और जांच में सब कुछ साफ हो जाएगा। वैसे बेईमान सरकार के ईमानदार पीएम जो बोले उसमें आधी बात सही है और आधी बात गलत। 360 करोड़ की इस घूसखोरी में उनके पास छुपाने के लिए सच में कुछ नहीं है, क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि दलाली की कालिख में किस किस के हाथ रंगे हैं। लेकिन सीबीआई जांच में सब कुछ साफ हो जाने के उनके दावे पर दिल चाहकर भी यकीन नहीं कर पा रहा। इस मामले में पाँच दिन पहले सीबीआई जांच शुरू हुई, लेकिन जांच एजेंसी ने अभी तक कोई मामला दर्ज नहीं किया, क्योंकि सूत्रों की माने तो सीबीआई को समझ ही नहीं आ रहा कि केस दर्ज करें तो किसके खिलाफ। बहरहाल जांच के लिए रक्षा मंत्रालय और सीबीआई की संयुक्त टीम आज इटली पहुंच गई, लेकिन इटली पहुंचने से पहले ही सीबीआई को बड़ा झटका लगा। हेलीकॉप्टर घोटाले में रक्षा मंत्रालय से सीबीआई को कोई जानकारी नहीं मिली है। दस्तावेज के नाम पर अगर सीबीआई के पास कुछ है तो सिर्फ भारतीय और इतालवी अखबारों की कतरन। उधर सीबीआई ने रोम में भारतीय दूतावास से केस से संबंधित दस्तावेज मांगे थे, लेकिन सूत्रों के मुताबिक इसमें भी नाकामी मिली है, क्योंकि इतालवी कोर्ट ने कोई भी दस्तावेज देने से इनकार कर दिया है।
संसद एक मंच है जहां हर राष्ट्रीय मुद्दे पर बहस होती है। स्वागत है किसी भी मसले पर, किसी भी विषय पर हम बहस के लिए तैयार हैं, स्वागत करेंगे। ये विपक्ष का अधिकार है, जनता का अधिकार है कि वो इन मसलों के ऊपर पूरी जानकारी हासिल करे।
तो पहले चॉपर स्कैम जो है उसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, यह भारतीय जनता पार्टी की डिमांड है। यदि कोई प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हो गई, हो चुकी है तो उसकी भी जानकारी दी जानी चाहिए।
सीबीआई ने इंटरपोल से भी मदद मांगी है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि बगैर केस दर्ज हुए इंटरपोल ने भी मदद से इनकार कर दिया है। सवाल उठता है, अब सीबीआई कैसे खोलेगी केस, क्योंकि रक्षा घोटालों की गुत्थियां सुलझाने में सीबीआई का रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। पिछले 30 सालों में सीबीआई ने रक्षा मंत्रालय से जुड़े कई घोटालों के केस दर्ज किए, लेकिन कोई भी अपने मुकाम तक नहीं पहुंचा।
इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि रक्षा सौदों में दलाली की रकम कई हाथों से होती हुई दलालों तक पहुंचती है। सीबीआई के साथ दिक्कत यह है कि वो दलाली के खेल में नकेल को पकड़ने में अब तक नाकाम रही है। तो क्या हेलीकॉप्टर घोटाला भी दूसरे रक्षा घोटालों की तरह कुछ साल बाद ठंडे बस्ते में चला जाएगा?